नमस्कार साथियों, एक पाठ नंबर तीन की चर्चा हम फिर से उसी क्रम में शुरू रख रहे हैं। पाठ तीन क्लास नौ, बूंदी किसान आंदोलन। देखो, बूंदी किसान आंदोलन में क्या बात हुई है भाई? यहाँ पर राजस्थान सेवा संघ व बिजोलिया किसान आंदोलन की सफलता से प्रेरित होकर बरड़ के किसानों ने अप्रैल 1922 में बूंदी प्रशासन के विरुद्ध आंदोलन किया था भाई। ठीक है ना? बरड़ के किसान किसान जो थे, बूंदी का क्षेत्र है बरड़, यहाँ के लोग आंदोलन करेंगे। आंदोलन का नेतृत्व करेंगे नैनूराम जी शर्मा। देखो 2 अप्रैल 1923 डाबी में किसानों की एक सभा हो रही थी, जिस पर हाकिम इकराम हुसैन ने गोलियां चलवा दी, जिसमें झंडा गीत गाते हुए नानक जी भील और नानक जी भील के सहयोगी थे देवीलाल गुज्जर शहीद हो गए। देवीलाल जी गुज्जर और नानक जी भील। माणिक्यलाल वर्मा ने क्या किया भाई? माणिक्यलाल जी वर्मा जो है ना, वो क्या करेंगे भाई? माणिक्यलाल वर्मा नानक जी भील की याद में अर्जी शीर्षक गीत लिखेंगे। ठीक है ना? आगे देखो गुर्जर आंदोलन की बात। गुर्जर आंदोलन में क्या बात हुई है भाई? देखो, गुर्जर आंदोलन सर्वप्रथम बूंदी के बड़ क्षेत्र में शुरू हुआ। इस बरड़ क्षेत्र की तो हमने बात करी है, और बरड़ में ये गुर्जर आंदोलन हो रहा है। इसका कारण प्रमुख था अत्यधिक भू राजस्व व सामाजिक कार्यों में रियासतों द्वारा हस्तक्षेप करना, जैसे मृत्यु भोज पर पाबंदी। लोग नहीं चाहते थे उस समय कि मृत्यु भोज पर पाबंदी हो। ठीक है ना? बात हुई 5 अक्टूबर 1936 की हिंडोली में स्थित हुडेश्वर महादेव के मंदिर में 90 गांवों के गुज्जर मीणा किसानों के 500 प्रतिनिधियों ने का सम्मेलन हुआ। 90 गांवों के किसान यहाँ पे एकत्रित हुए। अंततः सरकार ने करों में छूट दी और ऋण वसूली में शक्ति का प्रयोग बंद कर दिया तथा आंदोलन के समय गिरफ्तार लोगों को छोड़ दिया। आंदोलन हो गया समाप्त। इसके बाद में अपने एक आंदोलन और आता है, जयपुर किसान आंदोलन। जयपुर वाले में क्या हुआ भाई? देखो, जयपुर रियासत में किसान आंदोलन का मूल केंद्र पश्चिमी भाग में स्थित शेखावाटी, देखो तोरावाटी, सांभर, सीकर और खेतड़ी ठिकाने थे। किसान आंदोलनों का श्री गणेश सीकर ठिकाने में हुआ।
सीकर आंदोलन हुआ कब शुरू? 1922 में शुरू हुआ। किताब कह रही है आपकी कि इसमें है ना अत्यधिक भू राजस्व, लागबाग और बैठ बेगार जो है ना वो था भाई कारण। देखो हुआ क्या सीकर आंदोलन में भाई, शुरू से देखेंगे 1922 में क्या हो रहा है। सीकर के राजा थे कल्याण सिंह, सीकर के राजा थे कल्याण सिंह। भू राजस्व में 25 से 50 प्रतिशत की वृद्धि दर कर दी, वृद्धि कर दी थी और इंपॉर्टेंट भी है, जिसका यहाँ के किसानों ने विरोध किया था। आगे देखो, राम नारायण चौधरी हरि ब्रह्मचारी के सीकर आने से किसान आंदोलन को प्रोत्साहन मिला। ये सीकर आए, ये सीकर आए, लोगों में जोश आ गया, लोग आंदोलन करने पे और ज्यादा बड़े लेवल पे उतारू हो गए थे। सीकर आंदोलन की गूंज केंद्रीय असेंबली एवं ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन में उठी थी। आगे देखो, राजा ने ठिकाने में भूमि बंदोबस्त कराने से पूर्व भूमि का सर्वेक्षण करवाया, जिसमें छोटी जरीब का प्रयोग किया था। और सीकर के राजा ने भाई अब ये जब छोटी जरीब का प्रयोग किया तब समस्या होगी। देखो, सीकर के राजा ने इजाफा के नाम पर बीघा भूमि पर दो आना भूमि कर की वृद्धि कर दी। 1931 में लोग क्या कर रहे हैं, सीकर के जाटों ने राजस्थान की जाट क्षेत्रीय महासभा की स्थापना की। राजस्थान जाट क्षेत्रीय सभा की स्थापना हुई, जिसका प्रमुख उद्देश्य सामंती जुल्म और अत्याचारों का डटकर मुकाबला करना था। 1932 में बसंत पंचमी के पर्व पर झुंझुनू में जाट महासभा का आयोजन किया गया। अब जाट महासभा का आयोजन होगा और आंदोलन में देखो, देशराज ने सितंबर 1933 में पलथाना में सभा का नेतृत्व किया था और 1934 में जाट प्रजापति महायज्ञ करवाया था। अब ये सारा सिस्टम चल रहा था, बीच में कटराथल में चिंगारियां और उछल गई। हुआ क्या भाई, देखो जरा, देखो कटराथल में क्या हो रहा है भाई। कटराथल किसान आंदोलन यह सीकर जिले में स्थित है। सीहोट के ठिकानेदार मानसिंह द्वारा सोतिया का बास नामक गांव में किसान महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किया था। इसके विरोध में 25 अप्रैल 1934 जाट महिलाओं ने एक सम्मेलन का आयोजन करवाया, जिसमें 10,000 जाट महिलाएं एकत्रित हुई थी। और जो ये जाट महिलाएं आई, इनका नेतृत्व किया था किशोरी देवी ने। किशोरी देवी ने नेतृत्व किया। आगे देखो, कूदन का विद्रोह, कूदन का हत्याकांड क्या कह रहा है अभी देखो।
बहुत इंपॉर्टेंट है भी शेखावाटी का पूरा ही। कुदन 1935, सीकर के कुदन गांव में अप्रैल 1935 में अंग्रेज अधिकारी डब्ल्यू टी वेब द्वारा व्यापक नरसंहार करवाया गया। इस हत्याकांड की चर्चा ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन में हुई थी। इस हत्याकांड में शहीद होने वाले किसान चेतराम, चार किसान शहीद हुए थे, चेतराम, टिक्कूराम, तुलसाराम और आसाराम, और 175 जाट जो थे वो गिरफ्तार हुए थे, किसान गिरफ्तार हुए थे यहाँ पर। मार्च 1933 खेतड़ी, डुंडलोद, नवलगढ़, मंडावा, बिसाऊ, सूरजगढ़, हमीरवास, इस्माइलपुर, जखारा, मलसीसर, अलसीसर, पाटन आदि किसानों ने जाटों किसानों ने में जाटों ने भूमि देने से इनकार कर दिया था भाई। राजा का विरोध इन्होंने यहां पर किया था, राजा को ये भूमि अब नहीं देंगे भाई। आगे देखो भाई, 16 मई 1934 हमीरवास, 16 मई 1934 को हमीरवास के ठाकुर कल्याण सिंह के आदमियों ने हनुमानपुरा गांव के जाटों के घरों में आग लगा दी, ठीक है ना। आगे देखो जयसिंहपुरा हत्याकांड शेखावाटी का ही है जयसिंहपुरा ठिकाना। 21 जून 1934 डुंडलोद झुंझुनू के ठाकुर ने जयसिंहपुरा गांव के किसानों को आतंकित किया तथा उसके भाई हरनाथ सिंह ने किसानों पर लाठियां व तलवारों से घायल करवा दिया। ये जयसिंहपुरा गांव में यहाँ पर क्या हो रहा था भाई, ठिकानेदार के भाई जो थे हरनाथ सिंह, इन्होंने लोगों को घायल करवा दिया था। जयपुर रियासत का यह प्रथम मामला था जिसमें किसानों के हत्यारों को सजा हुई, रियासती लोगों को सजा हुई थी। इसमें रियासत से जुड़े हुए लोग जो थे ना, उन लोगों को यहां पर सजा हुई थी भाई। बात क्या हुई आगे देखो भैया, सीकर के शेखावाटी किसान संघर्ष का अंत मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में जयपुर में हीरालाल शास्त्री के नेतृत्व में लोकप्रिय सरकार के गठन के साथ हुआ था। अब बात आ जाती है आपकी मारवाड़ किसान आंदोलन की। भाई मारवाड़ किसान आंदोलन में क्या हुआ देखो जरा। 1938 में मारवाड़ लोक परिषद की स्थापना हुई। ध्यान में रखनी है बातें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ज्यादा मैं फालतू की बात ना करते हुए चीजों पे ही ध्यान दिलवा रहा हूं आपका, ताकि आपको कोई ज्यादा कोई है ना ये ना हो कि बातें करने की जगह हर जगह मिल जाएगी आपको। 28 मार्च 1942 को लोक परिषद के कार्यकर्ताओं ने चंद्रावल गांव में उत्तरदायी शासन दिवस मनाने का निर्णय लिया था। 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को डाबड़ा डीडवाना परगना गांव की किसान सभा और लोक परिषद की ओर से किसान सम्मेलन बुलाया गया। हुआ क्या देखो, इसमें लोक परिषद के नेता कौन कौन, मथुरादास माथुर, द्वारकादास पुरोहित, द्वारकादास पुरोहित, राधा किशन बोरा, किशन लाल, बंसीधर पुरोहित, सी आर चौपासनी वाला सभा में भाग लेने डाबड़ा गए थे। सभी नेता मोतीलाल चौधरी के निवास पर रुके, जहां जागीरदारों ने लाठियों व तेज धारदार हथियारों से हमला करवा दिया। डाबड़ा कांड की सर्वत्र निंदा हुई। जहां पर ये रुके थे इन पर हमला करवा दिया गया था, किसानों पे हमला हुआ था, ठीक है ना। आगे देखो 1923 में मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना जयनारायण व्यास द्वारा की गई। 1920 में चांदमल सुराणा ने मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना की थी। एक एक चीज जो है ना भाई, ये बड़े लेवल की इंपॉर्टेंट चीज है। आगे आ गया तोल आंदोलन, यही <coughs> मारवाड़ सेवा संघ है ना, यही आंदोलन चलाएगी। देखो तोल आंदोलन 1920-21, नेतृत्व चांदमल सुराणा। कारण क्या था? 100 तोला प्रति सेर से घटाकर 80 तोला प्रति सेर माप की इकाई तय कर दी थी बनियों ने। आंदोलन करवा दिया लोगों ने, भाई होना ही पड़ेगा आंदोलन तो, ठीक है ना। इसके बाद में देखो बीकानेर किसान आंदोलन, बीकानेर किसान आंदोलन, बीकानेर राज्य के किसान मनमाने राजस्व, लागबाग, बैठ बेगार, पशु कर, सिंचाई सुविधाओं के अभाव से पीड़ित थे। नाराज राज्य में निरंकुश सामंती शासन व्यवस्था थी। 1937 में उदरासर गांव में लागबाग के विरुद्ध आवाज उठाई किसानों ने। इन किसानों के नेता जीवन चौधरी के आग्रह पर बीकानेर प्रजामंडल के किसानों की शिकायतें राज्य सरकार के समक्ष की गई, किंतु कोई परिणाम जो था वो भी इनका निकला नहीं। आगे देखो दूधवा खारा किसान आंदोलन 1945 का है। अभी चूरू रियासत, सॉरी बीकानेर रियासत का चूरू क्षेत्र था दूधवा। देखो वर्तमान में चूरू जिले में है, उसमें बीकानेर रियासत का भाग था दूधवा। किसान नेता देखो हनुमान सिंह ने ठाकुर सूरजमल व बीकानेर के शासक सादुल सिंह के विरोध में 1945 में आंदोलन किया। नेतृत्व हनुमान सिंह और वेद मग्गाराम। आंदोलन को राष्ट्रीय पहचान वेद मग्गाराम की वजह से ही मिली थी भाई। हनुमान सिंह जी और वेद मग्गाराम दोनों आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे। 30 जून से 1 जुलाई को प्रजा परिषद ने रायसी नगर में एक राजनीतिक सभा का आयोजन किया था। रायसी नगर गंगानगर में वर्तमान में, उसमें बीकानेर रियासत का भाग हुआ करता था रायसी नगर भाई। आगे देखो हुआ क्या भाई, जो इनकी सभा हो रही थी ना, इस सभा पर गोलियां चलवा दी, लाठियां चलवा दी, किसानों को मारना शुरू कर दिया, और जिसमें बीरबल सिंह जी जीनगर जो थे वो वीरगति को प्राप्त होने वाले युवा थे। अखिल भारतीय देसी रियासत परिषद की ओर से हीरालाल शास्त्री, गोकुल भाई भट्ट, बीकानेर के रघुवर दयाल गोयल ने रायसीनगर कांड की समीक्षा की। अक्टूबर 1946 में अकाल और सूखे के समय भी कांगड़ा के जागीरदारों ने किसान, किसानों से पूरा लगान वसूल करना चाहा, जिसका किसानों ने विरोध किया था। विशेष बात क्या हुई देखो जरा, अंततः देखो क्या हुआ। 1948 में बीकानेर राज्य के लोकप्रिय मंत्रिमंडल का गठन हुआ और आंदोलन जो था वो समाप्त हो गया। ठीक है ना। बीकानेर के किसान आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षरों में से एक कुंभाराम आर्य भी शामिल है भाई। कुंभाराम आर्य बीकानेर प्रजा परिषद से जुड़े रहे। उन्होंने किसान यूनियन क्यों पुस्तक लिखी थी। पुस्तक का नाम क्या था इनका? किसान यूनियन क्यों। इंपॉर्टेंट बहुत है। अब इस किताब में किसान आंदोलन के प्रमुख प्रश्न दिए हुए हैं, कौन-कौन से दिए हुए हैं वो भी मैं करवा देता हूं आपको। देखो भाई, ये है प्रश्न। अगर किसान आंदोलन से प्रश्न आता है ना तो मेरे हिसाब से इनमें से आ जाएगा, इस चैप्टर में से प्रश्न आता है तो ठीक है ना। देखो इंपॉर्टेंट चीज है, किसान आंदोलन के लिए बिजोलिया राजस्थान के किस जिले में है? भीलवाड़ा में। विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम भूप सिंह गुर्जर। प्रताप समाचार पत्र के संस्थापक संपादक गणेश शंकर विद्यार्थी। 1931 में भरतपुर किसान आंदोलन के प्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन थे? बौजी लंबरदार। और स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राजस्थान में हुए किस किसान हत्याकांड की तुलना महात्मा गांधी ने जलियांवाला कांड से की है? वह नीमूचाना किसान आंदोलन अलवर का। नीमूचाना किसान आंदोलन अलवर का। तो भाई ये अपने पार्ट था नौवीं क्लास का तीसरा पार्ट, पूरा किसान आंदोलन थे। इनके आगे चौथे पार्ट की चर्चा अपने करेंगे नई क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद, राम राम।